जय बंधुओं, मैं Ravi Jainguruji आज सोमवार और राहु काल प्रातः साढ़े सात बजे से नौ बजे तक रहेगा। हमें इस बीच में कोई भी नया कार्य आरंभ करने से बचना चाहिए। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले दूसरों के कार्यों में हस्तक्षेप ना करें, दिन में आराम ना करें। क्या करें? भाई बहन एक दूसरे को उपहार भेंट करें। वृषभ राशि वाले सामान्य समय चलेगा, आलस्य से बचें। क्या करें? मंदिर जी में यथासंभव दान दें। मिथुन राशि वाले अधिक भावुक ना हो, स्वयं पर नियंत्रण रखें। क्या करें? 250 ग्राम लाल मिर्च दान करें। कर्क राशि वाले तनावपूर्ण जीवन शैली से बचें, दूसरों का ध्यान रखें। क्या करें? तीर्थ यात्रा पर जा सकते हैं। सिंह राशि वाले विरोधी पक्ष हावी हो सकते हैं, हर वक्त सचेत रहें। क्या करें? 200 ग्राम चने की दाल दान करें। कन्या राशि वाले जल्दबाजी से बचें, कुल मिलाकर समय ठीक है। क्या करें? सत्संग में अधिक समय दें। तुला राशि वाले निर्णय सोच समझ कर लें, जीवन साथी की सलाह लें। क्या करें? साधुओं के प्रवचन अवश्य सुनें। वृश्चिक राशि वाले अचानक परेशानी आ सकती है, स्वास्थ्य का ध्यान रखें। क्या करें? किन्नर अगर दिखाई दें तो 10-20 रुपए का दान करें। धनु राशि वाले निवेश से बचें, अभी समय ठीक नहीं है। क्या करें? चंदन का टीका माथे पर लगाएं। मकर राशि वाले ईमानदारी से कार्य करें, व्यर्थ में ना उलझें। क्या करें? गरीबों में यथासंभव दान दें। कुंभ राशि वाले मामलों को शांति से निपटाएं, परेशान बिल्कुल ना हों। क्या करें? कुत्तों को रोटी डालें। मीन राशि वाले जीवन शैली साधारण रखें, मानसिक शांति बनाए रखें। क्या करें? 5 मिनट का मौन दिन में 2 बार रखें। राशिफल के पश्चात बंधुओं अब बात करते हैं आज की सलाह की। आज की सलाह में ध्यान रखें, देखिए आप अपनी दिनचर्या ऐसी बनाएं कि आपके घर के आसपास कोई वृक्ष हो तो उसको जल अवश्य दें।
अगर आप वृक्ष को रोजाना जल देते हैं तो निश्चित रूप से इससे घर में आय और सुख शांति बढ़ती है। तो ध्यान रखें, किसी भी वृक्ष को जल देने से घर में सुख शांति समृद्धि बढ़ती है। और अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है रायचंद जैन जी ने लोनी से। लिखते हैं, गुरुजी नौकरी में प्रमोशन नहीं हो रहा है, कई साल से इसी पद पर हूँ, काफ़ी प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, तो क्या कोई उपाय है जिससे मेरा प्रमोशन हो सके? देखिए रायचंद जी, भक्तांबर स्तोत्र का 28 नंबर का काव्य व्यापार और नौकरी में बहुत सहायक होता है। आपको चाहिए कि जब आप अपनी व्यापार के या जॉब के स्थान पर पहुँचे, वहाँ पर श्री भक्तांबर स्तोत्र का 28वां काव्य 28 बार पढ़ें और अगर समय का अभाव है तो 10 बार पढ़ें। अगर आप ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से आपको लाभ होगा और आपका जो प्रमोशन रुका हुआ है वह आपको मिलेगा। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो। इसी मंगल भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।